हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ माला जपने के नियमों के बारे में। मंत्र जाप के लिए माला क्यों किया जाता है, माला का प्रयोग और उसमें रखी जाने वाली सावधानियों के बारे में। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। वीडियो आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। हमारे हिंदू धर्म में पूजा पाठ, आरती, मंत्रोच्चार आदि का महत्व है। धार्मिक मान्यता के अनुसार मंत्रों में बहुत ही शक्ति होती है और हर एक मंत्र से अलग-अलग शक्ति उत्पन्न होती है। मंत्र का जाप करने के लिए माला का प्रयोग किया जाता है। माला का प्रयोग क्यों किया जाता है, क्या आप जानते हैं? माला का प्रयोग इसलिए किया जाता है कि मंत्र जप की संख्या में कोई भी गलती, कोई भी भूल न हो जाए। माला के दानों को मन का कहा जाता है, जैसा कि हम सब जानते हैं। सामान्यतः माला में 108 मनके होते हैं, हालांकि इसमें 27 या चौपन मनके भी होते हैं। अलग-अलग मंत्र के जाप के लिए अलग-अलग माला का उपयोग किया जाता है। माला के प्रयोग के कुछ नियम हैं, चलिए उनको जान लेते हैं। सबसे पहला नियम है, माला के हर मनके के बाद एक गांठ जरूर लगी हुई होनी चाहिए। दूसरा नियम है, माला हमेशा व्यक्तिगत होनी चाहिए। दूसरे की माला का प्रयोग मंत्रोच्चार के लिए नहीं करना चाहिए। मंत्रों का जाप करने से पहले हाथ में माला लेकर प्रार्थना करनी चाहिए कि माला से किया गया मंत्रों का जाप हमारा सफल हो। मंत्र जाप के समय माला किसी वस्त्र से ढका हुआ या गोमुखी में होना चाहिए। इस बात का जरूर ध्यान रखें कि जिस माला से मंत्र का जाप करते हैं उसे धारण नहीं करें। इसके बाद है, मंत्र जप के समय तर्जनी उंगली से माला का स्पर्श नहीं होना चाहिए। साथ ही सुमेरु का उल्लंघन भी नहीं होना चाहिए। दोस्तों आगे हम जानेंगे कौन-कौन से देवी देवताओं के लिए कौन-कौन सी माला का प्रयोग करना चाहिए। मालाएं अलग-अलग प्रकार की होती हैं, जैसे रुद्राक्ष की माला, स्फटिक की माला, हल्दी माला, चंदन की माला और तुलसी माला। तो सबसे पहला है रुद्राक्ष की माला। अधिकतर मंत्रों का जाप रुद्राक्ष की माला से कर सकते हैं। महामृत्युंजय मंत्र और लघु मृत्युंजय मंत्र केवल रुद्राक्ष पर ही जप कर सकते हैं।
स्फटिक की माला। माता लक्ष्मी और माँ सरस्वती के मंत्र इस माला से जपना अच्छा होता है। हल्दी की माला। बृहस्पति देव और ज्ञान संतान प्राप्ति के मंत्रों का जाप हल्दी की माला से करना चाहिए। चौथा है दोस्तों चंदन की माला। जैसा कि हम सभी जानते हैं, चंदन की माला दो प्रकार की होती है, लाल चंदन और श्वेत चंदन। देवी के मंत्रों का जाप लाल चंदन की माला से और भगवान श्री कृष्ण के मंत्रों का जाप सफ़ेद चंदन की माला से किया जाना चाहिए। तुलसी की माला। भगवान विष्णु के मंत्रों का जाप तुलसी की माला से किया जाना चाहिए। देवी मंत्र और शिव जी के मंत्रों का जाप कभी भी तुलसी की माला से नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, आज की ये जानकारी आपको कैसे लगी, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। धन्यवाद।